Hello friends, welcome to my channel Shraddha's Fashion Hub. Friends, आज के इस एपिसोड में हम लेटेस्ट नेक डिज़ाइन बनाना सीखेंगे। और ये नेक डिज़ाइन जो है ये boat neck में है। boat neck में हम एक पर्ल शेप देंगे, सॉरी एक टीयर ड्रॉप शेप देंगे। तो उसके लिए ये मैंने कुर्ती का अपना आगे का पार्ट रखा हुआ है और फोल्डेड हिस्सा इधर की तरफ है, ओपन मेरी तरफ है। तो जो फोल्डेड हिस्सा है वहाँ से हमें अपना नेक ब्रेथ देखनी देखनी है कि हमें कितना चौड़ा रखना है। तो मैंने आपको बताया मुझे boat neck बनाना है, तो वैसे तो हम ढाई से पौने तीन इंच रखते हैं नॉर्मल नेक, पर यहाँ हम फोर इंच पर हमने ये एक निशान लिया हुआ है इस तरीके से, आ, क्योंकि ये थोड़ा सा ब्रॉड बनता है, डेप्थ कम होती है पर ब्रॉड ज़्यादा होता है। तो यहाँ से हमने ये चार इंच पे एक निशान ले लिया है और उसके बाद आ, इस तरीके से, और उसके बाद जो हमें इसकी गहराई रखनी है वो लगभग तीन इंच हम रखेंगे। तो ऊपर ये सिलाई का हिस्सा है, इतना ये शोल्डर में दब जाएगा। तो टोटल मैंने यहाँ पे ये साढ़े तीन ले रखा है, जिसमें से आधा इंच ऊपर सिलाई में चला जाएगा। तो यहाँ पे मैंने ये साढ़े तीन इंच ले रखा है। तो इस तरीके से यहाँ से भी आप साढ़े तीन पे एक मार्क ले लें और इस तरीके से ये ऐसे मिला दें। अब हमें इसमें एक बोट शेप का नेक नेक बनाना है। तो यहाँ पे इस तरीके से हल्के हाथों से आप पहले एक शेप ड्रॉ कर लें। आ, एक बार में कभी आता नहीं है शेप, इस तरीके से। और इसे फिर आप जब आपको लगे आप सेटिस्फाइड हैं शेप से, तो इस तरीके से हम उसे डार्क कर लेंगे। ये देखिए परफेक्ट शेप आ गया है। इस नेक पैटर्न में जो ख़ास बात है दोस्तों वो ये है कि इसमें मैं किसी भी बकरम का किसी भी आ, अंदर लगाने के लिए जो हम कैनवस लेते हैं किसी भी चीज़ का यूज़ नहीं होगा। इसे हम बायस पट्टी से बनाएंगे और ये भी पट्टी से बनाएंगे पाइपिंग लगाकर। तो इस तरीके से मैंने ये नेक का शेप दे दिया है। तो अब मैं इसे कटिंग कर लूँगी इस तरीके से। ये हमारा boat neck कट चुका है। अब हम इसे फ्रंट पे जो हमारा पैनल है ये इस तरह से इसे खोल लेंगे कपड़े को और इस तरह से बिछा लेंगे। तो ये हमारा ये देखिए परफेक्ट शेप आया है। और ये शेप बनाने के बाद हमें जो हमारा ये ये हमारा ये ध्यान रखिए ये मिडिल पार्ट है। ये देखिए मैं हल्का सा मार्क लगा रही हूँ ये मिडिल पार्ट है। तो यहाँ पर हम इस तरह से एक टीयर ड्रॉप शेप देंगे। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ से आप ढाई इंच या दो इंच मान ले लेते हैं, हम टू इंच पर एक मार्क ले लेंगे इस तरीके से। ये पैटर्न जो है मैं लेफ़्ट साइड में बना रही हूँ, आप इधर भी बना सकते हैं, मैं लेफ़्ट साइड में बना रही हूँ। और इस तरीके से दो इंच पे मैंने ये मार्क ले लिया है। अब मैंने ये देखिए एक पेपर लिया है ताकि डिज़ाइन इवन बने, तो ये पेपर ले ले लिया है मैंने। और ये देखिए इसकी जो लंबाई रखनी है वो मैं लगभग फोर इंच रख रही हूँ। जो शेप देंगे हम वो फोर इंच के अंदर ही देंगे, क्योंकि तीन इंच का नेक ये भी है और नीचे लगभग फोर इंच लिया है मैंने, तैयार होके साढ़े तीन इंच के आसपास आ जाएगा, तो साढ़े छः इंच हमारी डेप्थ हो जाएगी, काफ़ी है। तो ये चार इंच पे ऐसे निशान ले लें। और ये जो इसकी चौड़ाई है पट्टी की, ये मैंने दो इंच ली हुई है, ये फोल्डेड है, ये दो इंच ली हुई है। तो इस तरह से मैंने ये इसकी जो गहराई है ये मैंने चार इंच ले ली है इस तरीके से। और अब हम इसमें शेप देंगे, तो उसके लिए मैं डेढ़ इंच पे लगभग एक इंच ऊपर डेढ़ इंच पे एक मार्क लूँगी इस तरीके से, ताकि हमें पता चले कि हमें इससे बाहर नहीं जाना है। तो अब मैं इस पे ये देखिए शेप दे रही हूँ इस तरीके से, और एक ड्रॉपलेट का आपको शेप देना है। आप चाहें तो कोई भी शेप दे सकते हैं, मैंने यहाँ ये शेप पसंद किया है, आप चाहें तो कोई भी शेप ले सकते हैं। और ये इस तरीके से मैंने ये इसे शेप दे दिया है। तो मैं इसकी कटिंग कर लेती हूँ। इस तरीके से मैंने देखिए ये शेप कट कर लिया और ये देखिए ये इस तरह से ये तैयार हुआ है। इसे मैं थोड़ा सा और ब्रॉडनेस मुझे ज़्यादा लग रही है तो मैं थोड़ा सा और पतला कर रही हूँ इस तरीके से। मैंने जैसे आपसे कहा, आपको जैसा पसंद हो आप वैसा शेप रख सकते हैं। आजकल ये बहुत फैशन में इन है डिज़ाइन। ये देखिए परफेक्ट है। तो ये जो हमने ये मार्क लिया था यहाँ से, मैंने आपको बताया था अभी कि यहाँ से हमने ये इस तरह से दो इंच पे मार्क लिया हुआ है। ये हमारा कुर्ती का सेंटर है और यहाँ से हमने ये टू इंच पे मार्क ले लिया है। अब जो हमारा ये ड्रॉपलेट है इसे हम इस तरह से ओपन करेंगे और जो इसका मीट मीट इसका जो मिडल पार्ट है उसे इस तरीके से इस पर सेट करेंगे। ये देखिए, ठीक है। और इस तरह से इस पर एक निशान ले लेंगे।
इस तरह से निशान लेने पर आ, जो शेप आएगी वो आपकी दोनों साइड से इक्वल आएगी। तो ये शेप लेने के बाद आप ये ड्रॉपलेट हटा दीजिए और मैं इसे डार्क कर देती हूँ। ये देखिए, परफेक्ट शेप हो गया। ठीक है, अब हम इसकी यहाँ से इस तरह से कटिंग कर लेंगे। तो कटिंग में आपको ध्यान रखना है, जैसे मैंने यहाँ पर सिलाई का कपड़ा रखा था तो कटिंग में भी हमें थोड़ा थोड़ा मार्जिन छोड़ना है, लगभग वन फोर्थ इंच से भी कम, इस तरीके से, क्योंकि जब हम इसमें अपनी आ, पाइपिंग लगाएंगे तो वो हमें सिलाई में काम आएगा। इस तरीके से ये देखिए, मैंने थोड़ा थोड़ा कपड़ा छोड़ा है और इसी तरह से हम इधर भी छोड़ेंगे और इसे कट करके निकाल देंगे। ये देखिए, ये शेप मैंने कट करके निकाल दिया है और ये नेक हमारा अब बनने के लिए तैयार है। तो ये इस तरीके से आएगा। ये देखिए, यहाँ पर हम पाइपिंग देंगे और उसके बाद यहाँ पे एक हम बटन लगाएंगे और इस तरीके से ये नेक तैयार होगा। तो आइए अब हम इसकी स्टिचिंग करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि नेक पे मैं मुझे पाइपिंग लगानी है, मैं बुकरम का यूज़ नहीं कर रही हूँ। तो पाइपिंग लगाने के लिए ये मेरे पास कंट्रास्ट कलर का कपड़ा है और ये देखिए, ये है इस कपड़े की लंबाई। तो ये है लंबाई और ये है चौड़ाई। तो उसमें मैंने इस तरह से कपड़े को आप ऐसे समझिए कि इस तरह से डायगनली रखना है और इस तरह से ये मैंने डायगनली इस पर लाइन खींच लिए हैं और ये पट्टियाँ मैंने दो दो इंच की, ये देखिए ये इसकी जो चौड़ाई है ये दो दो इंच है। तो इस तरह से ये दो दो इंच के गैप पे मैंने ये लाइंस खींच ली हैं और इस तरीके से इसे कट करना है। ये वेस्ट है। अब ये पट्टी निकालनी है हमें, तो हम इस तरीके से ये ये ध्यान रखिए, और ये भी पट्टी हमेशा ऐसे ही निकलती है। इसे आ, लगाने का एक रीज़न होता है। ये देखिए, जैसे ये तिरछी कटी हुई है, ये दिख रहा होगा आपको, कपड़े की सिधाई ये है और कपड़े पट्टी मैंने तिरछी काटी है। और ये सारी डिटेल वैसे मैं पहले अपने वीडियो में दे चुकी हूँ। ये देखिए, इसका रीज़न ये है, ये स्ट्रेचेबल यूज़ होती है, इसीलिए हम इसका यूज़ नेक बनाने के लिए पट्टियों के रूप में करते हैं। तो ये देखिए दो इंच की काटी है और इस तरह से हम इसकी पाइपिंग यूज़ करेंगे। तो मैं ये सारी पट्टियाँ कट कर लूँगी।
दोस्तों ये पट्टियाँ मेरी सारी कट के तैयार हैं। अब इसे मैं जोड़ने का तरीका एक बार फिर से आपको बता देती हूँ। ये देखिए, ये एक पट्टी है मेरी। अब इसे हमें लंबी पट्टी बनाना है तो इसे जॉइंट कैसे करेंगे, हमें इसे सीधा सीधा नहीं जोड़ते हैं, हम एक पट्टी ऐसे रखेंगे, इसका कॉर्नर नीचे आ रहा है और जो इसका कॉर्नर है वो यहाँ आएगा इस तरीके से। ये देखिए, ये कॉर्नर से कॉर्नर हमें मिलाना है। ये देखिए, या आप एक ऐसे भी समझ सकते हैं कि एक पट्टी हमने वर्टिकली रखी है और जो दूसरी पट्टी हमें आए हमारी आएगी वो हॉरिजॉन्टली रखनी है इस तरीके से नीचे। तो ये आपका सेवन वाला शेप बनेगा। और इस तरीके से इन दोनों पट्टियों को यहाँ से हमें इस पर एक स्टिच देनी है। तो मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, इस तरीके से यहाँ पर जब हम इसे एक स्टिच दे देंगे, आप डबल स्टिच भी दे सकते हैं पक्का करने के लिए, और स्टिच देने के बाद हम इस तरीके से इसको जब खोलेंगे तो ये देखिए, ये हमारी एक लंबी पट्टी इस तरीके से तैयार हो जाएगी। ये देखिए, ये पट्टी मैंने एक लॉन्ग पट्टी इस तरह से ये जोड़ लगाकर तैयार कर ली है और इस पर मैंने आयरन कर लिया है। सिलाई को इस तरह से दबा दें और उसके बाद ये देखिए, ये जैसे पट्टी दो इंच की थी, मैंने इस तरह से इसे फोल्ड करके और ये आयरन से अच्छे से दबा लिया है। तो ये सिलाई करने में हमें बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। इस तरह से इसे अच्छे से आप दबा लीजिए। अब इसके बाद जो हमने ये नेक अपना पैटर्न बनाया था फ्रंट नेक, इसके ऊपर देखिए ये डिज़ाइन था, तो इस डिज़ाइन पर आपको ये देखिए जो ये कटिंग है boat neck की, तो इस पे मैंने ये देखिए एक पैर का थोड़ा सा गैप देकर और इस तरह से एक मार्किंग कर ली है। तो इसलिए करी है ताकि हम जब ये पाइपिंग लगाएंगे तो हमें कोई दिक्कत ना हो और इजीली इसके ऊपर लगती जाए। तो जो सिलाई देनी है वो हमें इस मार्क पर देनी है। पट्टी हम किनारे से रखेंगे पर हम यहाँ से सिलाई चलाएंगे। और आप चाहें तो आप इस पट्टी पर इस तरह से पूरे में इस तरीके से मार्क दे सकती हैं ताकि बिल्कुल सीधी सिलाई आए और आपको कोई दिक्कत ना हो। तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। और ये ध्यान रखिए, जो खुला हिस्सा है ये दोनों, ये बंद हिस्सा कुर्ते की तरफ रहेगा और जो ये खुला हिस्सा है वो कुर्ते के खुले हिस्से की तरफ रहेगा। तो इस तरीके से मैं आपको रख कर दिखाती हूँ। ये देखिए, इस तरह से हम रखेंगे और पट्टी को थोड़ा सा एक्स्ट्रा बाहर की तरफ निकाल के रखिए, बाद में कटिंग हो जाएगी इस तरीके से। और इस तरीके से अब हम इसे सिलना शुरू करेंगे। बहुत आराम से धीरे धीरे लगाएंगे क्योंकि इस पे हमने किसी भी बुकरम का यूज़ नहीं किया है तो स्टिफनेस नहीं है। तो बहुत धीरे धीरे, और ना पट्टी को खींचना है और ना ही गले को खींचना है। ये देखिए, ये मैंने पट्टी इसके ऊपर रखी, ये हमारा नेक है और इसके ऊपर बस थोड़ा थोड़ा पट्टी रखते जाएं, इतना इतना। और ये ये देखिए मैं थोड़ा सा सिल के फिर पीछे से आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, ये इतना मार्जिन मैंने एक पैर का छोड़ा है और ये आपको दिखाने के लिए मैं कंट्रास्ट थ्रेड यूज़ कर रही हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे, और आप सेम कलर यूज़ करिए। और इस तरह से ये ये देखिए बैक साइड है और ये फ्रंट साइड है। तो इसी तरह से बस ज़्यादा जल्दी करने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा थोड़ा, बस इतना इतना पोर्शन लीजिए ताकि बहुत नीटली आपकी पट्टी लग सके। ये देखिए, अब जैसे ये कॉर्नर है जहाँ से हमने ये अपना ड्रॉपलेट कट किया है, तो इस कॉर्नर पे आपको क्या करना है कि इस तरह से ऐसे पट्टी लानी है और पट्टी लाने के बाद यहाँ तक निडल लाएंगे और निडल को अंदर करने के बाद इस तरीके से पट्टी को हम घुमा देंगे और घुमाने के बाद फिर से यहाँ पर इस तरह से सिलाई देंगे। ये देखिए, ये पाइपिंग पूरे में लग चुकी है इस तरीके से। और पाइपिंग लगाने के बाद इस पे मैंने ये देखिए बहुत ही छोटे छोटे ये कट्स भी दिए हैं। ये देखिए कट्स ऐसे देने हैं कि ये जो हमने सिलाई करी है इस पे आ, इसका जो धागा है वो ना कटे। और जहाँ ये कर्व वाला पॉइंट है, ये देखिए जो ये कर्व वाला पॉइंट है ये वाला, इस पे भी मैंने थोड़ा पास पास नज़दीक नज़दीक इस तरीके से ये देखिए और छोटे छोटे कट्स दिए हैं ताकि धागा ना कटे और इजीली हमारी पाइपिंग मुड़ सके। और जहाँ ये कॉर्नर था, ये देखिए, ये मैं जो आपको दिखा रही थी, तो इस तरीके से हम जैसे यहाँ तक सिलाई चलाई और सिलाई चलाने के बाद इस तरह से पट्टी को इस तरह से मोड़ कर और जो सुई है हमारी वो हमें अंदर इंसर्ट कर देनी है और उसके बाद फिर हम मशीन को घुमा के और इधर की तरफ से ये सिलाई चला लेते हैं। तो ये हमारी पाइपिंग लग चुकी है और इसमें मैंने ये कट्स भी डाल लिए हैं। मैं आपको करके दिखाती हूँ कि हमें कट्स कैसे डालने हैं। हल्के से तिरछे कट इस तरीके से कैंची लीजिए और जो हमारा कपड़ा है उस पर हमें इस तरीके से बहुत छोटे छोटे, ये देखिए इस तरीके से कि हमारा धागा ना कटे। ये देखिए, तो ये तिरछे कट डालने हैं और ये सारी पट्टी पे इसी तरीके से मैंने ये कट्स डाल लिए हैं। अब मैं ये पट्टी आपको दिखाती हूँ कि हमें पलटनी कैसे है। तो ये देखिए इस तरह से हम, आप चाहें तो एक बार फिर से इसे इस तरह से करके और आयरन चला लीजिए तो आपकी पट्टी में और भी ज़्यादा फिनिशिंग आएगी। तो मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए इस तरीके से इसे लेना है और जो हमारी ये पट्टी है इसे हम इस तरीके से, ये देखिए ये जो हमारा बंद वाला हिस्सा था इसको हम ऐसे पलट रहे हैं और पलटने के बाद आपको मोटी पाइपिंग लगानी है तो आप इतना पलट सकते हैं। ये देखिए, और बारीक करनी है तो उस जितनी बारीक करना चाहें, जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ऊपर वो हम थोड़ा सा कट कर देते हैं इस तरीके से। और इस तरह से जैसे बारीक पाइपिंग देनी है तो जितनी बारीक आपको चाहिए, जैसे ये पतले से पतले आप इसमें पाइपिंग निकाल सकते हैं। ये देखिए, ये बिल्कुल थ्रेड पाइपिंग जिसे कहते हैं, आप वो भी बना सकते हैं। तो ये आपकी चॉइस है, आप किस कैसी रखना चाहते हैं। मुझे ये इतनी पतली पाइपिंग निकालनी है तो मैं ये इतनी पतली पाइपिंग मोड़ूंगी। तो इसे मैं इस तरह से यहाँ से बिल्कुल ग्रीन वाला जो हमारा एरिया है, हमें पाइपिंग पे अब मशीन नहीं चलानी है, जो हमारा ये ग्रीन वाला एरिया है इस पर बिल्कुल आ, आप चाहें तो पाइपिंग फुट लगा सकते हैं और यहाँ पर हम बिल्कुल पास पास आ, सिलाई चलाएंगे। ये देखिए मैंने बिल्कुल बारीक इस तरह से अंदर को ये मोड़ दिया है और जैसे हमने पाइपिंग थोड़ा थोड़ा करके लगाया था तो ऐसे ही धीरे धीरे हमें, ये देखिए हल्का सा हाथों से दबा के रखिए और थोड़ा थोड़ा हिस्से में इस तरीके से हम पाइपिंग चलाएंगे। इसको इस तरह से जो कपड़े का दबाव है वो पट्टी की तरफ ही रहना चाहिए और इस तरीके से इसको इस तरह से हम मोड़ेंगे। और पट्टी लगाते समय जो हम पाइपिंग लगा रहे हैं वो लगाते समय सिर्फ एक ही बात ध्यान रखनी होती है कि इवन आनी चाहिए, जितना आप मोड़ रहे हैं वो सब तरफ से बराबर आनी चाहिए। ये देखिए इस तरह से मोड़ा और ये पाइपिंग हमारी पीछे इस तरह से बनके तैयार हो रही है। आ, अब ये हमारा कॉर्नर आ गया है, यहाँ से हमारा मुड़ना है। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, फुट को ऊपर उठाएंगे, सुई को अंदर रखिए इस तरीके से और ये वाला हिस्सा आप फोल्ड कर दीजिए अंदर इस तरीके से। और ये देखिए हमारी पॉइंट तैयार हो गई।
ये ध्यान रखिए कि पीछे भी बिल्कुल इवन आना चाहिए। इस तरीके से इसको ऐसे रखेंगे और इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। यहाँ सुई अंदर डालेंगे और इसको घुमाकर जैसे हमने बाकी पट्टी लगाई है, जो हमने पाइपिंग मोड़ी है, इसी तरह से इस पे भी मोड़ लेंगे। और ये देखिए कॉर्नर हमारा बहुत अच्छे से मुड़ चुका है। ये देखिए हमारी पट्टी लगभग कंप्लीट हो चुकी है। पूरे नेक पे हमने पाइपिंग लगा ली है। मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। ये पाइपिंग मेरी कंप्लीट हो चुकी है। ये देखिए इसका फिनिश लुक। अब अभी हमने इसके पास एक मशीन से सिलाई चलाई थी। जो इसका बैक साइड है यहाँ पे हमें तुरपाई करनी है, हैमिंग करनी है। हैमिंग करने से ज़्यादा फिनिशिंग आती है। आप चाहें तो जो हमने सिलाई जैसे यहाँ इसके पास चलाई थी ये, तो आप एक फुट का गैप छोड़ के यहाँ पर एक सिलाई चला सकते हैं, तो उससे ये जो पट्टी है आपकी वो दब जाएगी। पर मैं यहाँ पे हैमिंग करूँगी। और इसके बाद आ, ये देखिए जो लुक है इसका वो ये है। ये जो हमारा ये जो शेप आया है, तो यहाँ पे देखिए इस तरह से अगर पलटने में आपको लग रहा है कि यहाँ पे पट्टी बैठ नहीं रही है, ये देखिए, तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर जैसे ये दो कट लगाए हैं, बहुत छोटे छोटे से दो कट लगा दिए हैं, पट्टी पे लगाने हैं। ये देखिए, तो ऐसा करने से ये पट्टी को अच्छे से दबाव मिल जाता है और इस तरह से ये फैल के अच्छे से यहाँ पे हैमिंग हो जाएगी और बिल्कुल भी सिल नहीं आएगी, बिल्कुल भी चुन्नट नहीं पड़ेगी कुर्ते में। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। और इसको लास्ट जो हमारा काम रह गया है वो ये देखिए, आ, मेरे को मैंने ये देखिए एक लूप बना रखा है। ये मैंने एक डोरी बनाई थी। ये डोरी बनाने का तरीका मैं एक अपने पिछले वीडियो में जिसमें मैंने ट्राउज़र बनाई थी उसमें डोरी निकालनी बताई थी कि कैसे आप डोरी बना सकते हैं। तो ये मैंने एक लूप तैयार कर लिया है और इस लूप को मैं इस तरीके से आ, सुई से हाथ से हैमिंग करके इस तरीके से ये देखिए ये लूप है, इसे मैंने लेफ़्ट पोर्शन में रखा है इस तरीके से। और इसमें आप बटन लगाना चाहें बटन लगा सकते हैं। मैंने यहाँ ये ब्लू कलर का एक पॉम पॉम तैयार किया है, ये वुल का पॉम पॉम मैंने बनाया है, तो ये इसकी मैचिंग का। तो इस तरीके से मैं यहाँ पॉम पॉम बॉल यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो बटन भी लगा सकते हैं। और अगर आप देखना चाहते हैं कि ये पॉम पॉम बॉल कैसे बनाते हैं तो इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। मैंने एक वीडियो अपलोड किया हुआ है इसका ऑलरेडी, उसमें कई तरीके से ये पॉम पॉम बॉल बनाने बताए हैं, तो वो आप घर पे ही ईजिली बना सकते हैं। तो इस तरीके से ये राइट में लगेगा, ये लेफ़्ट में लगेगा। जो भी बटन या पॉम पॉम आप लगाना चाहते हैं वो इसमें इंसर्ट करके देख लीजिए कि आपको कितना गैप चाहिए। इस तरीके से ये आराम से जाना चाहिए। और इस तरीके से यहाँ रखकर एक निडल से आप इस पर यहाँ पर अटैच कर दीजिए, बहुत छोटे छोटे टाँके लगाकर इस तरीके से। ये देखिए निडल लेकर और इस तरीके से मैं यहाँ पे इसे पट्टी के साथ ही आ, आप इसकी जो स्टिचिंग करिए वो पट्टी के साथ करिएगा ताकि कुर्ते पे नीचे स्टिचिंग के निशान ना आए। और इसे अच्छे से मजबूत करके बारीक बारीक इस तरह से ये देखिए टाँके लगाकर और इसे मैं कंप्लीट कर लूँगी। और इसे जब हम पलटेंगे तो ये देखिए ये लूप हमारा अच्छे से तैयार हो गया है। और इसी तरीके से यहाँ पर मैं ये पॉम पॉम बॉल लगा दूँगी और फिर ये हमारा बटन की तरह यूज़ हो जाएगा। ये देखिए इसका फिनिश लुक, मैंने ये लूप लगा दिया है, बटन लगा दिया है और इस तरीके से ये इसका फिनिश लुक है, ये देखिए। और जैसा कि यहाँ पे मेरा ये प्रिंटेड कपड़ा है तो मैंने इस पर कुछ वर्क नहीं किया है। अगर आप प्लेन के ऊपर कंट्रास्ट कलर लगाएंगे तो और भी सुंदर लगेगा। और उसके अलावा आप चाहें तो यहाँ पे कुछ पर्ल्स का वर्क कर सकते हैं, कुछ स्टोन लगा सकते हैं या कुछ हल्की सी एम्ब्रॉयडरी कर सकते हैं। तो कई सारे आइडियाज़ हैं, आप अपनी क्रिएटिविटी यूज़ करिए उसको और भी सुंदर बनाने के लिए। और अगर आप चाहें तो यहाँ पे एक पतली सी लेस भी लगा सकते हैं। तो यहाँ मैंने बटन यूज़ किया है, बटन की जगह आप यहाँ पे आ, जो टेसल होता है टेसल यूज़ कर सकते हैं, लटकन लगा सकते हैं। तो जैसा चाहें आप उसको सजा सकते हैं। आ, यहाँ पे ये मैं नेक दिखाना चाह रही थी कि आप फिनिशिंग देखिए इसकी, और बहुत अच्छे से बारीकी से मेरी पाइपिंग लगी है। और देखिए आपने मैंने बहुत ही कोशिश करी है कि आपको इसी तरीके से बिना बुकरम के नेक बनाना सिखाऊं। और पीछे से देखिए, पीछे से लुक इसका ऐसा आता है। यहाँ पे मैंने आपको बताया था यहाँ मैं हैमिंग कर दूँगी, इसे पहले मैं आयरन से दबाऊँगी और उसके बाद फिर इसकी हैमिंग करूँगी। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो, मेरे वीडियो से अगर आपको कोई भी हेल्प मिल रही हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन पर क्लिक करिए ताकि आने वाले वीडियो की अपडेट्स आपको मिलती रहें। तो आ, अगर बहुत जल्द हम फिर से मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, एक नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।